ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। मुख्यमंत्री, जिस तरह आपने एक और सुधार कार्यक्रम शुरू किया है और इसके तहत आपने किसानों को भी बुलाया था, आप किसानों से जुड़े हो, जिस तरह से पहले खेती होती थी और उस खेती से जो खेती जो है आज के समय में फ़ायदे का सौदा नहीं रहा, क्या सरकार मॉडर्न खेती के लिए कोई विकल्प ढूंढ रही है ताकि खेती एक फ़ायदे का सौदा हो सके?
बहुत अच्छा प्रश्न आपने किया ये। देखिए, पहली बात तो कि जो ट्रेडिशनल अब खेती के तरीके हैं वो हमको बदलने होंगे। ट्रेडिशनल खेती को भी बदल करके हमको डाइवर्सिफिकेशन की ओर जाना होगा। अभी हमारा धान है, गन्ना है, गेहूं है, इसकी बजाय अगर हम, चूँकि दिल्ली हमारे पास बहुत बड़ी एक मार्केट है, दिल्ली है, नोएडा है, गाज़ियाबाद है और आपका गुरुग्राम है, फरीदाबाद है, ये चार करोड़ की मार्केट है। तो इसमें हम फल, सब्जी, फूल इसका भी उत्पादन करें और डेयरी फार्मिंग के माध्यम से दूध, इसका उत्पादन करके हम इस मार्केट को पूरा भी नहीं कर सकते, इतनी बड़ी मार्केट है। और इसके कारण से किसानों को सुविधा होगी, उनकी आय बढ़ेगी और कम ज़मीन के ऊपर ज़्यादा फसल लेने का एक तरीका यही है, क्योंकि ज़मीन तो हमारी जितनी है वो उसकी एक लिमिटेशन है। हमारी जो जोत है बहुत छोटी हो गई है, दो करोड़, दो एकड़, डेढ़ एकड़, तीन एकड़, इतना जो किसान है वो सामान्य जो फसलें हैं ट्रेडिशनल उनसे अपना गुजारा नहीं कर सकता। तो इसलिए एक तो डाइवर्स डाइवर्सिफिकेशन, इसमें भी हमने इसराइल जैसे देशों के साथ अपने जो समझौते किए हैं उसमें एक्सेलेंसी सेंटर्स ये जगह जगह बना रहे हैं। छः एक्सेलेंसी सेंटर्स इसराइल के हमारे Haryana में बने हैं, जबकि पूरे देश में केवल मात्र बीस हैं। तो बीस में से छः Haryana में बना के गए हैं और अभी मैं खुद इसराइल में जा रहा हूँ। तो उन लोगों ने कहा कि आप जहाँ जहाँ इस प्रकार का हमारी सहयोग चाहते हैं, क्योंकि इसराइल हमारे से कहीं आगे है खेती के मामले में, खास करके इरीगेशन के मामले में, उनके यहाँ पानी की बहुत कमी है। उन लोगों ने माइक्रो इरीगेशन के माध्यम से अपने यहाँ सारी खेती को लेकर के आए हैं। हम भी माइक्रो इरीगेशन और सोलर पावर, इसके जो कंबाइंड प्रोजेक्ट्स हैं इसको लगा रहे हैं ताकि हमारी पावर की भी बचत हो और पानी की भी बचत हो। तो इसके कारण से Haryana में अब हम धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं और चौदह सेंटर पीछे माइक्रो इरीगेशन के जो हमने शुरू किए थे, जिसके अंदर आठ चालू हो चुके हैं और इस माइक्रो इरीगेशन के माध्यम से पानी की बचत होगी। हम उनको सब्सिडी देंगे जो इसके ऊपर आएंगे। और जो साइंटिफिक तरीके से यूनिवर्सिटीज़ के माध्यम से, जैसे हमारी अभी तो H A U Haryana agriculture university थी, अब दूसरी एक और university Maharana Pratap agriculture university Karnal, ये भी बनने जा रही है। तो ऐसे दोनों यूनिवर्सिटीज़ के या इनके जो सेंटर्स हैं उनके माध्यम से Haryana के किसान को नई तकनीक कैसे उस पर आए, ये हम सिखा रहे हैं, उनकी ट्रेनिंग कर रहे हैं, ताकि हम कंपटीशन में कम कॉस्ट और ज़्यादा अच्छी मार्केटिंग के माध्यम से ज़्यादा आए, इसकी ओर किसान का पूरा सहयोग करेंगे।
मुख्यमंत्री जी, एसवाईएल का मुद्दा भी किसानों से जुड़ा है।
दक्षिण Haryana के लोग कहते हैं कि जो भी विपक्ष में होता है वो वायदा करता है कि एसवाईएल का पानी लाएंगे, लेकिन सत्ता में आते ही वो भूल जाता है। अब अदालत ने भी आदेश दे दिया है, सरकार अब इस पर कब काम शुरू करेगी?
हम नहीं भूले हैं, हम नहीं भूले हैं। हाँ, पहली बात तो ये एस भी वैसा ही मुद्दा है जैसे स्वामीनाथन, क्योंकि इनको मैंने बताया और कुछ मिलता नहीं है तो उस नाते से खुद के लाए हैं। स्वामी एस का विषय प्रेसिडेंशियल रेफरेंस जिसका 12 साल तक Congress के टाइम के समय से वो सुप्रीम कोर्ट में अड़ा हुआ था, अटका हुआ पड़ा था। हमने आते ही अर्ली हियरिंग की अपनी एप्लीकेशन दी और उसके ऊपर आग्रहपूर्वक उसकी सुनवाई कराई और सुनवाई होने के बाद अल्टीमेटली सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया कि एस पर Haryana का पूरा अधिकार है, एस जो है बन कर रहेगी और पानी जो है Haryana जो है Haryana को मिलना चाहिए। तो ये आखिर सुप्रीम कोर्ट का निर्णय कब आया? ये तो हमारी सरकार के आने के बाद ही आया। इसके बाद एक आपको पता है कि किसी भी निर्णय का एक एग्जीक्यूशन ऑर्डर उसी कोर्ट को देना होता है। सुप्रीम कोर्ट ने उस एग्जीक्यूशन ऑर्डर की सुनवाई चल रही है, वो किसी दिन भी हो सकती है, वो महीने में हो सकती है, वो पंद्रह दिन में हो सकती है, वो दो महीने में हो सकती है। सुप्रीम कोर्ट ने इतना ज़रूर कहा है कि कोई एक एमिकेबल रास्ता आपस में केंद्र सरकार और पंजाब सरकार, क्योंकि ये काम पंजाब सरकार की ओर से ही आना है, उन्होंने बनवाना है, बनवाना केंद्र सरकार ने है, लेकिन Haryana पंजाब सरकार के सहयोग के बिना तो संभव नहीं है। इसलिए कोई एमिकेबल रास्ता बना करके एक निकाला जाए रास्ता। अब उस रास्ता निकालने के लिए उन्होंने थोड़ा अवसर दिया है। अब Haryana यानी पंजाब सरकार उसको किस ढंग से लेती है ये उसमें से निर्भर करेगा। अगर मानो पंजाब सरकार नहीं भी मानेगी तो अल्टीमेटली जैसे कावेरी का फैसला सुप्रीम कोर्ट ने किया है, ऐसा फैसला सुप्रीम कोर्ट जल्दी देगा और निश्चित रूप से एस बनेगी।
मुख्यमंत्री जी, इनेलो जो है एसवाईएल मुद्दे को लेकर जेल भरो आंदोलन शुरू करने जा रही है। प्रदेश में कानून व्यवस्था ना बिगड़े इसके लिए सरकार ने क्या तैयारियां की हैं?
पहली बात तो है कि भी इस प्रकार के किसी आंदोलन को कोई इनेलो और Haryana की जनता कोई समर्थन देने वाली नहीं है। इनेलो का एक मैंने बताया कि जैसे मुद्दों की तलाश होती तो उन्होंने एस मुद्दा ढूंढा, शायद जनता इससे बहुत बड़ी उनकी फेवर में आएगी। सबको पता है कि पॉलिटिकल मुद्दा लेके चल रहे हैं। हमने एस पर कभी पॉलिटिक्स नहीं की। एस के बारे में मैंने विधानसभा में भी कहा कि इसके ऊपर पॉलिटिक्स नहीं करनी चाहिए। मिल बैठ करके हमको एक तो सुप्रीम कोर्ट के अंदर अपना केस ठीक से प्लीड करें ताकि सुप्रीम कोर्ट इस पर अपना एग्जीक्यूशन का ऑर्डर दे दे, और दूसरा केंद्र सरकार और पंजाब सरकार उनसे आग्रह करें कि जल्दी इस फैसले को करवाएं, क्योंकि ये कोई अब विषय आंदोलन का नहीं रह गया। अब एक कोर्ट के अंदर जो चीज़ होती है वो जिसको कहना चाहिए सबजुडिस मामला होता है। सबजुडिस मामले के ऊपर इस प्रकार के आंदोलन करना सिवाय जनता को, किसान को भ्रम में लाने के और कुछ नहीं है। इसलिए इस पर राजनीति नहीं होनी चाहिए। इसको तो हम मिल बैठ करके आपस में इसका रास्ता बना के निकाल के लाएंगे, तभी एस बनेगी।
मुख्यमंत्री जी, जाट आरक्षण आंदोलन के दौरान प्रदेश में हिंसा हुई और काफ़ी नुकसान हो गया। नुकसान में वित्त मंत्री का घर भी क्षतिग्रस्त हो गया और अब सरकार जो है, जो आरोपी है उनको छोड़ रही है, तो क्या ये उन लोगों के साथ अन्याय नहीं होगा जिनका सामान क्षतिग्रस्त हुआ है और जिनका नुकसान हुआ है?
देखिए, जब किसी प्रदेश में ऐसा कोई घटनाक्रम होता है तो बहुत से पहलू ध्यान करने होते हैं और समाज में एक शांति बहाली हो, आखिर समाज ने मिलकर रहना है, कोई दरारें परमानेंट नहीं हुआ करती हैं, कभी कोई घटना होती भी है तो कितना जल्दी हम उसको ठीक कर सकते हैं, ये सरकार की ओर से प्रयत्न होते हैं और उस प्रयत्नों के अंदर हम लगे हुए हैं। एक आपसी भाईचारा, आपसी माहौल ठीक बने, इस सारे को लेकर के। जहाँ तक नुकसान हुआ आ, समाज का, जिन लोगों का, दुकानदारों का, उद्योगपतियों का या घरों का या किसी का भी, उसकी भरपाई हमने उसी समय एक महीने के अंदर अंदर कर दी थी, चाहे कोई भी शहर हो। आज कोई भी ऐसा विषय बचा नहीं है, केवल कुछ थोड़े विषय दस पंद्रह ऐसे ज़रूर हैं कि उस भरपाई के बाद भी उनका हमारी भरपाई कम हुई, हमको मुआवजा कम मिला है। उनके केसेस अपीलेट अथॉरिटी हमारी जो है उनके पास गए हुए हैं, जैसा निर्णय वो करेंगे वैसा उसकी भरपाई उनकी हो जाएगी। जहाँ तक केसेस का विषय है, क्योंकि बहुत बड़ी मात्रा में ये लगभग दो हज़ार के आसपास केस थे, तो दो हज़ार केसेज में चौदह सौ केसेज तो अनट्रेस्ड थे, पता ही नहीं है, मानो कोई सड़क पर पेड़ गिरा गया, अब पेड़ गिरा गया और गिरा के दौड़ गया, अब वो जब तक पुलिस को पता ना लगे, उसका कोई प्रमाण ना मिले, तब तक वो अनट्रेस्ड है। तो चौदह सौ केसेस केस अनट्रेस्ड थे, उसमें कोई अर्थ नहीं था, कोई कारण नहीं था कि उनको आगे लंबा चलाया जाए, वो सारे समाप्त कर दिए हैं, विषय समाप्त हो गया। जहाँ तक बाकी लगभग छः सौ केसेज थे, उन छः सौ केसेज में भी कुछ माइनर धाराओं के केस थे, तो हमारी बैठ के बातचीत हुई आपस में प्रदेश के सब लोगों के मिलकर के, जो माइनर धाराएं हैं और जो जिसके बारे में कहा जा सकता है कि अगर वो समाज हित में वापस लिए जाते हैं तो हम उसके लिए रिकमेंड करेंगे, हम वापस नहीं लेते हैं। प्रदेश सरकार कभी भी कोई केस वापस नहीं ले सकती है, हम तो अपने रिकमेंडेशन जो है कोर्ट को देते हैं, कोर्ट उसको वापस लेता है। अगर मानो इस बीच में कोर्ट को ये लगेगा कि नहीं ये वापस नहीं होने चाहिए तो वापस नहीं होंगे। कोर्ट को लगता है कि ठीक है, कोई बात नहीं है, विषय को हमको थोड़ा ठीक करना है, आपस में भाईचारा कायम करना है, तो उन केसेस को वापस लेने की बात अगर कोर्ट समझती है तो कोर्ट उसको वापस ले लेगा। जहाँ तक सीरियस नेचर के केसेस हैं, सीबीआई के केसेस हैं या और जो बड़े अपराध के ऐसे केसेस हैं, उनको वापस लेने का ना हमने रिकमेंडेशन किया है, ना ही वापस वो होंगे।
मुख्यमंत्री जिस तरह जाट समुदाय आरक्षण की मांग कर रहा है और दूसरे राज्यों में भी आरक्षण की मांग उठनी शुरू हो गई है, तो आपको लगता नहीं कि ये आरक्षण पर एक बार फिर से पुनर्विचार किया जाए?
देखिए, आरक्षण हमारे संविधान की एक उस समय की जिन लोगों ने संविधान बनाया उन्होंने विचार किया कि कुछ वर्ग ऐसे हैं जिनको मुख्य धारा में लाने के लिए, जिनको एक सामान्य गति उनकी बने सारे समाज के साथ साथ, तो उनको आरक्षण देना आवश्यक है। उस समय आरक्षण दिया, उस आरक्षण को भी दस साल तक के लिए दिया गया था, लेकिन वो दस साल के बाद लगातार बढ़ते बढ़ते आज सत्तर साल के बाद भी वो चल रहा है। और आरक्षण में लोगों को लगता है कि एक शॉर्टकट है प्रोग्रेस करने का। ऐसे ऐसे वर्ग भी इस समाज में, इस देश में हुए हैं जिनके सामने आरक्षण की बात आई तो उन लीडर्स ने मना कर दिया कि नहीं नहीं, हमको आरक्षण नहीं चाहिए, हम अपने पैरों पर खड़े होंगे, संघर्ष करेंगे, अपने आप आगे बढ़ेंगे। तो संघर्ष करके आगे बढ़ने के लिए जो रास्ता मिलता है उसको आरक्षण की आवश्यकता नहीं होती है। आरक्षण की मांग करने में भी कुछ लोग होते हैं, सारा समाज कई बार नहीं होता है, कुछ लोग होते हैं जिनको लगता है कि हमारी लीडरशिप शायद इसी में से चमकेगी, लेकिन वो क्योंकि समाज की धारा एक ऐसी है उसको सबको समझा पाना, रोक पाना कठिन होता है। आज जो कुछ चल रहा है उस आरक्षण के संबंध में आज विचार सब चल कर ही रहे हैं, कोर्ट्स भी कर रहे हैं, आज जनता भी कर रही है, आज सरकारें भी कर रही हैं, सब कर रहे हैं। एमिकेबली जो चीज़ें हों वही अच्छी लगती हैं। एमिकेबली कुछ बातें अगर तय हो जाती हैं तो अच्छा है, आरक्षण के हक में होती हैं तो ठीक है, आरक्षण के विरोध में होती हैं तो ठीक है। हमने कुल मिलाकर के जाट आरक्षण के समय कहा था, क्योंकि दस परसेंट का आरक्षण उनको पहले देने की बात कही हुई थी सरकार ने, हमने उसके ऊपर मोहर लगा के उसके ऊपर एक्ट बनाया और उस एक्ट के कारण से ये कहा कि भी ठीक है, हम भी जाट समाज को दस परसेंट का आरक्षण देंगे। लेकिन अल्टीमेटली कोर्ट ने बाद में रोका, पहले हाई कोर्ट ने रोका, फिर अब सुप्रीम कोर्ट ने भी रोक दिया है। तो उसके कारण से अब ये निर्णय चूँकि कोर्ट्स ने करना है, इसलिए सरकारों ने उसमें कुछ करना नहीं है। अब ये ज़रूर है कि जनता में बुद्धिजीवी लोग बैठ करके समाज में किस प्रकार का संतुलन बैठे, आखिर सबको प्रोग्रेस करने का, आगे बढ़ने का, उनकी आर्थिक स्थिति, सामाजिक स्थिति ठीक हो, कोई वर्ग पीछे न रहे, हेतु अल्टीमेटली ये है।
मुख्यमंत्री जी, महिलाओं के प्रति अपराध बढ़ रहे हैं, विपक्ष भी सरकार को निशाने पर ले रहा है, सरकार क्या कदम उठा रही है?
आ, अनिल जी देखिए, ये विषय भी जैसे मैंने बताया सामाजिक विषय ज़्यादा है, क्योंकि समाज के साथ जुड़ा विषय है। सरकार के काम शुरू होते हैं, अपराध हो तो उस अपराध को कितनी जल्दी ढूंढ निकाला जाए, उसके ऊपर कितनी जल्दी एक्शन हो जाए। लेकिन महिलाओं के प्रति जो बढ़ता अपराध है, ये विषय पिछली सरकारों के समय भी था। मुझे ध्यान है कि दो हज़ार बारह के अंदर कितने ही इस प्रकार के विषय उठे। अभी फिर पिछले तीन महीने पहले एक बार महिलाओं के खिलाफ जितने भी अपराध हुए वो विषय भी, मुझे उसका दुख है, बहुत दुख है। ऐसा नहीं कि हम उसके कारण से किसी मन में कोई हमारी पीड़ा नहीं होती है। उस पीड़ा को ध्यान में रखते हुए हमने कुछ स्टेप्स उठाए हैं कि महिलाओं के खिलाफ होने वाले अपराध में कितना जल्दी हम पहले तो अवेयरनेस पैदा करें समाज के अंदर कि समाज में महिलाओं का सम्मान ये कैसे बढ़े, और वो स्कूलों से हम शुरू करेंगे। स्कूल में आखिर छात्र छात्राओं के भी कई तरह के किस्से सब आ रहे हैं, तो स्कूलों में जेंडर सेंसिटाइजेशन ये हो, और बल्कि उससे भी पहले जो इसका एक कारण, बड़ा कारण माना जाता है वो हमारी जेंडर रेशो है। जेंडर रेशो, अब कोई भी जेंडर रेशो आज से दस साल पहले बिगड़ी थी तो उसके दुष्परिणाम आज निकलेंगे। आज भी अगर कोई जेंडर रेशो हम ठीक करते हैं तो इसका जो सुखद परिणाम होगा वो दस साल बाद ही होगा। अब जैसे दो से तीन साल पहले प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी जी ने जनवरी में पानीपत से जो अभियान शुरू किया बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का, उस समय हमारे यहाँ साढ़े आठ सौ की जेंडर रेशो थी, और आज मुझे आपको बताते हुए प्रसन्नता हो रही है कि मासिक जो पिछले महीने की जेंडर रेशो थी वो नौ सौ अट्ठाईस थी, एनुअल जो रेशो है वो नौ सौ चौदह है, नौ सौ से पार कर चुकी है। और ये पिछले पच्चीस साल से जब से जेंडर रेशो की गणना होनी शुरू हुई है तब से हाईएस्ट है Haryana की। तो इसको हम नौ सौ पचास तक लेकर के जाएंगे ताकि जेंडर रेशो में लिंगानुपात में यदि बराबरी के नज़दीक पहुंचते हैं तो बहुत समस्याएं उसके कारण से हल होती हैं।
और आज भी चूँकि जो घटनाएं हो रही हैं उसको रोकने के लिए हमने कई स्टेप्स उठाए हैं। एक तो यातायात में जो उनका एक अच्छा उनको माहौल मिले तो उसके लिए पहले हमने 131 बसों के रूट्स ये तय किए थे छात्रा स्पेशल के, उनको स्कूल जाते समय, कॉलेज जाते समय, वापस आते समय कोई कठिनाई ना हो। अब मैंने एक नई योजना बनाई है, वो है छात्रा परिवहन सुरक्षा। तो छात्रा परिवहन सुरक्षा योजना के अंतर्गत जहाँ से भी 5 छात्राएं या इससे ऊपर अपने स्कूल में, कॉलेज में जो उनका ट्रांसपोर्ट विभाग का नोडल अधिकारी होगा उसको लिख के देते हैं, तो उसको स्पेशल हम व्यवस्था देंगे। ऑटो से लेकर के जीप है, मैक्स है, मिनी बस है, बड़ी बस है, जहाँ से जो आवश्यकता वो उनको देंगे ताकि छात्र छात्राएं स्कूलों में आना जाना कर लें। पुलिस में हम अलग से एक बल बना रहे हैं, दुर्गा शक्ति वाहिनी, दुर्गा शक्ति बल, ऐसा करके ताकि महिलाओं की अलग से, क्योंकि महिलाओं की संख्या बढ़ रही है पुलिस में, पहले जब कभी 6% थी आज 9% है। हम अपने रहते रहते अभी 1.5 साल के अंदर अंदर एक भर्ती और हो जाएगी 1000 महिलाओं की, तो 11% महिलाएं हो जाएंगी। महिलाओं की संख्या 20% तक ले जाने की हमारी योजना है। तो महिलाओं की संख्या बढ़ने के बाद ये दुर्गा वाहिनी शक्ति, दुर्गा शक्ति वाहिनी और दुर्गा शक्ति बल, इसको तय करेंगे ताकि ईव टीजिंग जैसी समस्याएं सब न हो। तो हम एक, एक बड़ा पुलिस का भी एक इंफ्रास्ट्रक्चर का एक कार्यक्रम कर रहे हैं ताकि किसी की भी सूचना मिलने पर 15 मिनट के अंदर अंदर किसी भी घटना पर वहाँ पहुँच सकें। तो डायल, डायल 100 की तर्ज पर Haryana 100 ऐसा एक पुलिस की एक योजना हमारी बन रही है जो अगले 1 नवंबर तक, 2018 1 नवंबर तक वो कंप्लीट हो जाएगी और फील्ड में ये काम करने के लिए 450 गाड़ियाँ ये फील्ड में उतरेंगी।
मुख्यमंत्री इनेलो सांसद दुष्यंत चौटाला ने दवा घोटाला का आरोप लगाया है और बात स्वास्थ्य मंत्री और सांसद दुष्यंत चौटाला के यहाँ तक बढ़ गई है कि मामला अदालत में जाता नजर आ रहा है। आखिर इसमें सच्चाई क्या है?
देखिए, जहाँ तक विपक्ष की विपक्ष की भूमिका की बात है, वहाँ तक तो मैं इसकी सराहना करता हूँ कि कोई भी गलत काम अगर विपक्ष को भी ध्यान में आता तो हमारे ध्यान में कराएंगे, हम उसके ऊपर कार्रवाई करेंगे। इसके लिए मैं दुष्यंत चौटाला को बधाई भी दे चुका हूँ पहले। लेकिन जहाँ तक विषयों को, उसके व्याप को बढ़ा चढ़ा करके बताना है, ये किसी विपक्षी नेता को अच्छा नहीं लगता है। जैसा उन्होंने कहा कि 300 करोड़ का घोटाला हो गया, जबकि सरकारी दवाइयाँ ही कुल मिलाकर के 40 करोड़ की खरीद हुई है। कहीं 40 करोड़ की दवाई की खरीद में, क्योंकि बजट से तो 40 करोड़ गया, और 40 करोड़ की दवाई में अगर सारे का सारा घोटाला हो जाए तब भी 40 करोड़ है, जबकि उसमें कुछ रेट्स का बताया गया कि ये रेट ज़्यादा लगे, ये कम लगे हैं। उसके लिए हमने ऑडिट करने के लिए ये मामला एजी को दे दिया है, अकाउंटेंट जनरल को दे दिया है कि उसका ऑडिट करेंगे। ऑडिट करने में जो दोषी पाए जाएंगे उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। लेकिन विपक्ष को भी जिम्मेवारी के साथ अपना व्यवहार करना चाहिए। 40 करोड़ की कुल खरीद में 300 करोड़ का घोटाला, ये विवाद का विषय है और इसके कारण से हमारे हेल्थ मिनिस्टर ने उसके ऊपर कोई एक्शन लेने की बात कही है। तो गलत बयानी होगी तो ऐसे होगा।
मुख्यमंत्री जी, इनेलो और Congress लगातार आरोप लगा रही है कि भर्ती घोटाला हुआ है और इसके लिए उन्होंने प्रदर्शन भी किया है। आपकी सरकार ने और आपके स्टाफ ने कार्रवाई करते हुए आठ कर्मचारियों को गिरफ्तार किया है, तो आखिर हकीकत क्या है? जो विपक्ष आरोप लगा रही है सही है, या आपने जो कार्रवाई की है आपने को पहले अंदाजा हो गया था कि ये यहाँ घोटाला हो रहा है?
मुझे एक भी उदाहरण ऐसा पिछली सरकारें दे दें कि उनके समय में इस प्रकार की गड़बड़ें जो होती थी, जिसका हम उस समय विपक्ष में थे और हम उनके ऊपर आरोप लगाते थे, एक का भी उन्होंने संज्ञान लेकर के और कभी इस प्रकार की कार्रवाई की हो, कभी एक भी। लेकिन जब हमारे ध्यान में आया, ये भी कोई विपक्ष के नेता ने किसी ने नहीं बताया, हमारी अपनी जानकारियां थी कि कहीं पुराने जो लोग बैठे हुए हैं जो इन चीज़ों का लाभ उठा करके और कहीं ना कहीं लीकेज करते हैं, उस लीकेज के कारण से कोई भर्ती में गड़बड़ हुई ऐसा नहीं है, लेकिन भोले भाले लोगों को ठगा जाने का ये जब कार्यक्रम ध्यान में आया तब उन्हें हमने उसके ऊपर एक्शन लिया, क्योंकि सीधा सा विषय है जिसको आज मैं भी महसूस करता हूँ कि इस जानकारी का उन्होंने लाभ उठाया है कि हम जितने लोगों की भर्ती होनी थी उससे डबल संख्या में इंटरव्यू के लिए लोगों को बुलाते थे ताकि उसमें से आधे सिलेक्ट होंगे। जब एक दायरा तय हो गया, उनको पता लग गया कि इस 100 लोगों में से 50 लोग चुने जाने हैं और उसमें भी जो हायर मार्क्स के हैं वो तो सिलेक्ट होंगे ही होंगे, लोअर मार्क्स के हैं वो शायद नहीं होंगे, तो बीच के मार्क्स के मार्क्स सबको पता होते थे अपने, जो रिटर्न में मार्क्स कितने हैं। अब बीच के मार्क्स के लोगों को, भोले भाले लोगों को फंसाते थे कि हम आपको भर्ती करा देंगे, हम आपको भर्ती करा देंगे, और मान लो 10 लोगों से पैसे लिए, 4 अपने आप हो गए तो उनके पैसे रख लिए, बाकी 6 के वापस कर दिए, 8 अपने आप हो गए उनके पैसे रख लिए, 2 के वापस कर दिए। इस प्रकार के भोले भाले लोगों को फंसाने का काम ये ग्रोह करता था और उसकी सारी जानकारी हमारे पास है, क्योंकि अभी वो केस अभी कोर्ट के अंदर चलेगा और उस कोर्ट के अंदर चलने के बाद जो सत्य है वो सामने आएगा। इनकी सारी जितनी भी इंटरसेप्शंस थी, पुलिस ने, सीएम फ्लाइंग स्क्वाड ने उसके आधार पर कार्रवाई करके 8 लोगों को पकड़ा है। और इस पकड़ने के बाद अगर ये जड़ें, ये नासूर कहीं बहुत नीचे तक, कहीं ऊपर तक, गहराई तक कहीं भी घुसा होगा, उसको हम खुद निकालेंगे। खाली यही नहीं है, हमने एक्साइज एंड टैक्सेशन में एक इसी प्रकार का केस पकड़ा, क्योंकि आज सब चीज़ें ऑनलाइन हो गई हैं और ऑनलाइन होने के बाद ये सारी चीज़ें पकड़ी जाती हैं। फरीदाबाद में पकड़ने के बाद उनकी वसूली भी हुई है, 5 करोड़ रुपए की वसूली हुई, केस किया, 3 लोग अब अंदर हैं। तो ऐसे गड़बड़ करने वाले लोगों को एक एक करके सिस्टम की कमियों को, सिस्टम की कमियों का लाभ उठाते हुए ये जो गड़बड़ें करते थे, किसी को छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि ये सब लोग सरकारी अधिकारी कर्मचारी बहुत पुराने लगे हुए हैं, हमने तो आगे लगाए नहीं है, उनको उस प्रकार की आदतें पुरानी जो पड़ी हुई हैं, अब वो उस आधार पर तो काम नहीं होगा। इसको दुरुस्त करने का दायित्व ये मेरा है, हमारा है, हम करेंगे।
मुख्यमंत्री जी, आप पारदर्शिता की बात करते हो और आपने प्रयास भी किया है कि जो सरकार में है ट्रांसपेरेंसी लाई जाए, लेकिन जो रजिस्ट्रियां हो रही हैं या नगर निगम में भ्रष्टाचार के लोगों ने आरोप लगाने शुरू कर दी हैं और यहाँ तक कि जो बाहरी क्षेत्र में जो रजिस्ट्रियां हैं उस पर रोक लगी हुई है और इसी आड़ में कई तहसीलदार जो सेक्टरों के अंदर ज़मीन आती है उसको उसकी भी रजिस्ट्री नहीं कर रही, तो क्या सरकार इस पर कार्रवाई करने जा रही है?
मैं कहूँ हम व्यवस्थाओं को ठीक करने जा रहे हैं, क्योंकि एक बहुत बड़ा ऐसा विषय है। अब आखिर हम ये जो Haryana है, इस Haryana की टोटल ज़मीन चौवालीस हज़ार दो सौ बारह स्क्वायर किलोमीटर है, जो लगभग एक लाख एक करोड़ एकड़ बनती है। तो एक करोड़ एकड़ में वो फिर उसमें रेजिडेंशियल भी है, उसमें इंडस्ट्रियल भी है, उसमें पब्लिक की ज़मीनें भी हैं, उसमें संस्थाओं की ज़मीनें भी हैं, उसमें प्राइवेट ज़मीनें भी हैं। सब तरह की ज़मीनों का एक मुश्त एक रिकॉर्ड रखना, ये हमने रेवेन्यू डिपार्टमेंट को कहा है कि एक एक इंच ज़मीन का एक रिकॉर्ड रखा जाए, उस रिकॉर्ड में टाइटल ये क्लियर हो जाए कि कौन सा किसका टाइटल है, ताकि गलत टाइटल का व्यक्ति गलत आदमी को न बेच सके। दस तरह के कानून हैं, दस तरह की इसमें एनओसी लेनी पड़ती हैं, दस तरह के मामले हैं, कहीं अर्बन लोकल बॉडीज़ है तो कहीं टाउन कंट्री प्लानिंग है, कहीं ग्राम पंचायत है, कहीं रेवेन्यू डिपार्टमेंट है। मल्टीपल डिपार्टमेंट्स का काम होने के कारण से इस सिस्टम में जो लूप होल्स हैं, उस लूप होल्स को जब तक हम बंद नहीं करेंगे तब तक गारंटी से ये कहना तो कठिन है कि ये सारा कुछ ठीक हो जाएगा। गारंटी से उस दिन होगा जब सबका एक एक कोऑर्डिनेटेड एक एफर्ट हो करके एक सेंट्रल एक सिस्टम बनाया जाए कि ज़मीन की ट्रांसफ़र का जो मामला है वो इस जगह से होगा, सारे टाइप की ज़मीन का। तो आज ये बहुत बड़ी कमी है, इसको मानता हूँ, लेकिन फिर भी जो भ्रष्टाचार तहसीलों में होता था ई रजिस्ट्रेशन के समय से वो बहुत कम हुआ है। अब तो ई रजिस्ट्रेशन के कारण से उनके सारे चेकलिस्ट बना करके उनको दे दी जाती है, ये चीज़ आप ले आओ और शाम को अपनी रजिस्ट्री ले जाओ। लेकिन इसमें भी कुछ गड़बड़ें जो सामने आई हैं उनको हमने पकड़ा है, और भी जो सामने ऐसे आएंगे उनको पकड़ेंगे। भ्रष्टाचार किसी कीमत पर बर्दाश्त हम नहीं करेंगे।
मुख्यमंत्री जी, कैग ने वर्ष 2016-17 की अपनी रिपोर्ट में प्रदेश की एक लाख छियालीस हज़ार तीन सौ इकहत्तर करोड़ रुपए की देनदारियां और एक लाख चौबीस हज़ार छः सौ तीन करोड़ रुपए के कुल कर्ज पर चिंता जताई है। इसके साथ साथ पंद्रह हज़ार नौ सौ छः करोड़ रुपए राजकोषीय राजस्व घाटा और छब्बीस हज़ार दो सौ पचासी करोड़ रुपए राजकोषीय घाटा भी दर्शाया गया है, जिस पर चिंता व्यक्त की है। और विपक्ष आरोप लगा रहा है कि प्रदेश का कर्जा एक लाख साठ हजार से बढ़ गया है, जबकि Congress के सरकार के समय सत्तर हजार करोड़ रुपए के करीब कर्जा था। क्या वजह है?
देखिए, एक तो वो गलत कहते हैं सत्तर हज़ार के करीब कर्जा था, वो पावर डिपार्टमेंट के कर्जे को सरकार का कर्जा उस समय क्योंकि होता नहीं था उसको मानते नहीं हैं, जबकि पावर डिपार्टमेंट का हमारे समय में थोड़ा बढ़ा जरूर, लेकिन सत्ताईस अट्ठाईस हज़ार करोड़ रुपए तो उस समय भी था। तो अट्ठाईस हज़ार करोड़ रुपया वो अगर उसमें जोड़ लें तो वो ये अठानवे हज़ार करोड़ रुपया लगभग एक लाख करोड़ रुपया बन जाता है। तो एक लाख करोड़ रुपया की बजाय वो सत्तर हज़ार करोड़ रुपया कहें तो बेमानी है, क्योंकि ये सब चीज़ें आम नागरिक को पता नहीं होती है, जो इस चीज़ को जानते हैं उनको सबको पता है। अब वो जो उदय स्कीम के अंतर्गत हमने पावर डिपार्टमेंट का जो सत्ताईस हज़ार करोड़ रुपया सरकार की ओर से दिया है, ये उन्हीं के समय का है। तो उस समय के समय के कर्जे को सरकार ने ओन किया और उसमें पावर यूटिलिटीज़ को हमने उसमें से बाहर निकाला। इस विषय को कहीं बोलते नहीं है। जहाँ तक कर्जे की, टोटल कर्जे की बात है, हमारा जो G D S G D P है, एस जी डी पी का तीन परसेंट का जो कर्ज की लिमिट है, वो लिमिट के अंदर ही कर्जा होता है, उसके ऊपर किसी सरकार को कर्ज लेने, उससे ऊपर कर्ज लेने की अनुमति होती नहीं है। अब चूंकि हमारा एस जी डी पी बढ़ा है, एस जी डी पी बढ़ेगा तो कर्जा बढ़ेगा, कर्जा बढ़ेगा इसलिए कि हमको विकास के काम करने हैं। अगर विकास के कामों के लिए कर्जा नहीं लेंगे तो विकास कम होगा। इसलिए जो एक लिमिट्स बनी हुई है, आ, कोई आज हमने बनाई ऐसा नहीं है, ये बहुत पहले से बनी हुई है। और आज अगर हमारा एस जी डी पी और बढ़ेगा तो उस कर्जे का हम लाभ उठाएंगे। कर्जे का लाभ उठाने के लिए सरकारें विकास के काम के लिए करती हैं। अगर आज हम कर्जा नहीं लेंगे तो विकास का काम नहीं होगा, उसके कारण से फिर चलना शुरू होगी।
मुख्यमंत्री जी, Haryana में बसपा और इनेलो का गठबंधन हुआ है, आने वाले समय में Haryana पर इसका क्या असर पड़ेगा और आपकी पार्टी पर क्या असर पड़ेगा?
देखिए, बड़ा आ, ऐसा गठबंधन है, बेमोल बे बेमेल गठबंधन जिसको कहना चाहिए। बेमेल गठबंधन यानी या तो कभी एक दूसरे को ये गालियां देते हैं, जातिगत राजनीति करते हैं, और उस जातिगत राजनीति में यानी एक जो दल है बीएसपी जिसका नाम है, इसने तो खुले नारे लगाए, क्या तिलक तराजू और तलवार जूते मारो इनको चार, ये इन्हीं की भाषा है। इनके इनेलो के नेता वो अपने आप को भी एक जाति के साथ जोड़ करके देखते हैं। इन जातियों के मेल कभी आपस में रहे नहीं हैं। उन्नीस सौ अठानवे में भी इन्होंने किया था समझौता, और उन्नीस सौ अठानवे के समझौते में लोकसभा के चुनाव के तुरंत बाद और इन्होंने अपना समझौता तोड़ दिया था। डेढ़ साल बाकी है अभी चुनाव में, प्रदेश के चुनाव में, एक साल अभी लोकसभा में बाकी है। तो इस एक साल के अंदर ये कितने रंग बदलेंगे ये सामने आएगा। और अगर मान लो ये होता भी है तो इससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है, कोई चिंता नहीं है इस बात की। इसलिए जनता अब समझती है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी चाहे केंद्र सरकार है चाहे प्रदेश सरकार है, अब ये गरीबों के हित में, अब ये मजदूरों के हित में, अब ये जो जो लोग डिजर्व करते हैं, जिन लोगों की आवश्यकता है, ज़रूरतमंद हैं, उनके हित में, अनुसूचित जाति के हित में, बैकवर्ड के हित में, इन सब के हित में काम करने वाली सरकार है, किसान के हित में काम करने वाली सरकार है। इसलिए हमारा जो अंत्योदय की कल्पना है वो इसी बात को लेकर के है कि समाज में जो अंतिम रह गया, वो किसी जाति का हो, किसी वर्ग का हो, उसको कैसे ऊपर उठाना, उसकी आर्थिक मदद कैसे करना, उसको समाज के अंदर कैसे मान सम्मान मिले, इस ओर हम काम कर रहे हैं। इसलिए जातिगत आधार पर राजनीति करने वाले दलों का कोई भविष्य नहीं है, चाहे वो इनेलो है, चाहे वो बसपा है, और चाहे दोनों मिलकर के इनका गठबंधन है।
मुख्यमंत्री जी, चुनाव से पहले क्या आप मंत्रिमंडल का विस्तार या फेरबदल करोगे?
देखिए, हमारे यहाँ जितनी मंत्रिमंडल की जितना बड़ा साइज़ होना चाहिए वो पूरा फुल साइज़ है, क्योंकि पंद्रह परसेंट विधायकों की संख्या का ये हमारे यहाँ मंत्रिमंडल होता है। हमारा उसमें कंप्लीट है पूरा, उसमें कहीं कोई कमी नहीं है। और जहाँ तक फेरबदल की बात है वो आपके पास कोई योजना हो तो आप हमको बता दीजिए, हम उस पर काम करने की सोच लेंगे कैसे करना।
सर, आपके नेता भी कहते हैं और विपक्ष भी कहता है कि मंत्रिमंडल का जो विस्तार है वो मुख्यमंत्री का विशेष अधिकार है, ये तो आप ही बता सकते
नहीं, मंत्रिमंडल में मुख्यमंत्री का अधिकार होता है, लेकिन जिस दिन मुझे बताना होगा उस दिन मैं आपको बताऊंगा। आज तो कम से कम नहीं है कुछ भी।
हैं। मुख्यमंत्री जी, क्या लोकसभा और विधानसभा के चुनाव एक साथ हो सकते हैं?
आ, देश में एक माहौल एक बना है कि भी इस ओर सोचना चाहिए। आ, बहुत से लोगों ने, कोई आज ये विषय चला ऐसा नहीं है, हमारे तत्कालीन उस समय के जो प्रेसिडेंट थे प्रणब मुखर्जी जी, उन्होंने भी इस विषय को आगे बढ़ाया। हमारे चुनाव आयोग के लोग तो इसको आगे बढ़ा ही चुके हैं, प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी ने भी अपनी इच्छा व्यक्त की है। और हम सब यानी लोकतंत्र में जो लोग रहते हैं तो लोकतंत्र में सब पार्टियों को मिलकर के सोचना है कि इस विषय का लाभ है तो करना ही चाहिए, इसकी हानि कोई नहीं है, कम से कम बहुत से इसके लाभ हैं। लेकिन जब तक सहमति बना करके संविधान में कोई संशोधन करके पार्लियामेंट में इस विषय की कोई बहस करा करके जब तक आगे ना बढ़ा जाए तब तक तो मुझे लगता नहीं कि ये होगा। और इस पर क्योंकि चर्चा शुरू हुई है, एक वातावरण इसका बनाया जा रहा है, तो वातावरण अगर बनता है तो मुझे लगता है उन्नीस दो हज़ार उन्नीस में तो इस प्रकार का कोई स्कोप अभी नहीं है। 2024 तक ज़रूर इसका हम सोचते हैं कि इसका एक स्कोप बनता है कि उस समय जाकर के इकट्ठे हो सकते हैं।
मुख्यमंत्री जी, आप अपने कामों से कितने संतुष्ट हैं और अभी क्या करना रह गया है जिसे आप आने वाले समय में करना चाहते हैं?
देखिए, काम हमने बहुत किए हैं, कोई कामों में कमी नहीं है, लेकिन जहाँ तक संतोष और संतुष्टि की बात की है तो मैं समझता हूँ काम करने वाले किसी भी व्यक्ति को पूर्ण रूप से संतुष्ट तो नहीं होना चाहिए। अगर पूर्ण रूप से संतुष्ट हम हो जाते हैं तो हमारा रास्ता अवरुद्ध हो जाएगा। काम किया बहुत है, स्कोप बहुत है, तो जो बहुत स्कोप है, आखिर इतनी, जैसा मैंने प्रारंभ में कहा था कि गली सड़ी व्यवस्थाएं हमको जो मिली थी उन व्यवस्थाओं को सुधारने में बहुत समय लगेगा और उस समय में जितना हमने अभी साढ़े तीन साल में किया है, आने वाले समय में और तेज़ गति से करेंगे। कुल मिलाकर विकास के जो चार आयाम मैंने बताया, उन चारों आयाम आयामों पर काम करने की ज़रूरत है। उसमें दिखने वाला फिजिकल जो डेवलपमेंट है वो भी चाहिए, उसमें हमने व्यवस्था परिवर्तन के काम भी करने हैं, उसमें हमने समाज के सब वर्गों की आर्थिक स्थिति, सामाजिक स्थिति वो अच्छी हो वो भी करनी है, और ओवरऑल कुल मिला के समाज के अंदर एक अच्छा एक दिशा तय करना समाज की, कि एक नैतिकता के आधार के ऊपर, ईमानदारी के आधार के ऊपर, पारदर्शिता के आधार के ऊपर समाज में पूरा समाज Haryana के गौरव के साथ जुड़े ताकि मेरा Haryana सबसे आगे बढ़े, ये एक भावना भी समाज में पैदा करने की आवश्यकता है। इस सब और हम काम करेंगे और निश्चित रूप से करेंगे।
धन्यवाद मुख्यमंत्री जी, आपने हमारे सवालों का बेबाकी से जवाब दिया। इस कार्यक्रम में इतना ही। आगे भी राजनीतिक हस्तियों से बातचीत का सिलसिला जारी रहेगा।